नमस्कार, मैं डाक्टर रौधिंद प्रताप सिंग, सहाय काचार कालीचरंग पीजी कालेज लखनो और इग्नू काउंसलर लखनो प्रियविद्यार्थियों जैसा कि पिछले व्याक्षान में हमने BHDLA 138 के अंतरगत निवंद, कहानी, व्यंग लेखन, इत्याद विधाओं पर विश्तार से चर्चा की BHDLA 139 काया पाठकरम कुल दो खंडों में विवस्थित है, जिनमें कुल 13 काया है, पाठकरम का आज दूसरा खंड परव्याख्यान है, इस खंड में भी 6 कायां शामिल है, प्रतेक विधा के परिचे ये तो एक संपूर्ण इकाई दी गई है, जिससे एक विश्ष्ट विध साहित की विश्ष्ष्ट विधा की सुतंत्र लेखन शैली को समझने में सहायक होती है, इकाई साथ के अंतरगर डाइरी विधा का विस्तार से उलेक किया गया है, और इकाई साथ में साहितिक विधा डाइरी है, इसके अंतरगर डाइरी विधा की विश्ष्ष्टाएं और डाइरी लेखन का संस्मरण, यात्रा वितान्त और आत्मकथा लेखन से जुमूल अंतर है, उसे इस्पष्ट करने का प्रयास किया गया है। इकाई आठ में पत्र साहित की विशिष्टाओं पर प्रकाश डाला गया है। गद्य विधाओं से पत्र साहित का अंतर लेशित किया गया है। इकाई संक्या 10 में हिंदी के प्रमुक यात्र वितान्तों का उलेख किया गया है, उनका परिचे दिया गया है, उसकी विशिष्टाओं और अंगद विधाओं से उसका अंतर भी बताया गया है। इकाई 11 में हम देखते हैं कि जीवनी विधा के रचनागत कत्तों की व्याख्या करते हुए, उसके संरचनात्मक शिल्प का विस्तार से विभेचन किया गया है। और इसी प्रकार से इकाई 12 में संस्मन लिखन का उद्देश, उसकी विशिष्ट संरचना, भाशा सहली, शिल्प, आदिका परिचे दिया गया है। उनके बारे में उनकी जो अवधारना है, वो इसपष्ट हो सकेगी। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इन विवित प्रकार की विधाओं में को समझने के लिए, समझाने के लिए, पार्टिक्रम में कुछी इस तरह से विध्यार्थियों के लिए सामग्री उपलब्द कराई गई है। जिसके माधिन से वया आसानी से इन विधाओं से परचित हो सकेंगे। आत्मकथा लेखन, जीवनी लेखन, संस्मर, डायरी लेखन इत्याद ऐसी विधाएं हैं साहित की, जिनमें आधुनिक काल में अत्यतिक लेखन हुआ है, वर्तमान में भी अनेक लेखत इन पर अपनी रचनाएं कर रहे हैं। इसलिए बहुत महत्पूर हो जाता है कि डायरी लेखन को हमारे विध्याति किस परकार से समझ सकें और डायरी लेखन के देशा में उनकी जो समझ है, उनकी जो डायरी लेखन को लेकर रौधारना है, वो इस पश्ट हो सकें। हमारे विध्यारतियों के इस पार्ट कर में डायरी मोहन राकेश की डायरी का उलेख है, मोहन राकेश की डायरी आपके पार्ट कर में रखी गई है, डायरी मुख्यता एक साहतिक विधा है, डायरी और अन्य विधा हैं किस परकार एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, कैसे ह एक दूसरे से भिन्न है, डाइरी और आत्मगता में क्या अंतर है, डाइरी और संस्मर्ण में क्या अंतर है, डाइरी और यात्रा विर्तान में क्या अंतर है, इस पर विविचार करने किया गया है, मौन राकेश की डाइरी का पाठ दिया गया है, डाइरी का सार बताने का प्र क्या एक डायरी के लिए अधिक प्रभावी हो सकती है। इत्यात बातों पर विश्थार से विचार किया गया है। इत्यात बातों पर विचार करने पर पहले खंड में हमने देखा कि साहथ की विविदायों का अधिन किया गया। इस खंड में हम कुछ और साहथिक विदायों का अधिन कर सकेंगे। पहले एकाई और पार्ट करम की जो सातवी एकाई है उसमें डायरी विधा का धेन रखा गया है इसके लिए हमने महराकेश की जो डायरी है वो उसको हमारे विध्यार्थियों के विस्तार से पढ़ना पड़ेगा और उसके कुछ अंस है जो हमारे लिए काफी उप्यूगी हो स सकती है और हम देखते हैं कि कहानिया उपन्नास नाटक कई द्रिष्टियों से महतपूर है हमने देखा कि अधेरे बंद कमरे उपन्नास की गर्णा स्रेष्ट उपन्नासों में के जाती है वैसे महनराकेश द्वारा लिखी डायरी उनकी आसामाईक मृत्तु के बात प्रकाशित नहीं हुई थी इस डायरी को पढ़ने से महनराकेश के व्यक्तित के कई अंजाने पहलों से विद्यार्थी परचीत हो सकेंगे उनका ऐसा कई सारा पच्छ साहिते से इतर भी उनके जीवन का जो पक्ष है वो इस डायरी के माध्यम से उजागर होता है डायरी कह परण पाठकों के सामने उपस्तित हो जाता है वैसे तो ये पूरी डायरी विद्यार्थियों अत्यदिक पठनिये हैं आप एक बार इस डायरी को पढ़ना शुरू करेंगे तो अंत तक पढ़ते चले जाएंगे लेकिन यहां पर हम उसमें कुछ बहुत चोटे बहुत विधा है डायरी गद्य की विशेस विधाओं में आती है इसमें लेखक का जो आत्मसाक्षातकार है वो प्रकट होता है वहां अपने आपसे संप्रेशन के स्थिति में होता है वहां स्वय में लेखक होता है और स्वय में पाठक भी होता है एक रचनाकार डायरी का इसमें उसके निजी अनुभो विक्त होते हैं तो डायरी लेखन हुआ, संस्पन लेखन हुआ, यात्रा ब्रतान्त हुआ, या आद्म कथा लेखन अथवा जीवनी हुआ, कहीं न कहीं ये विधाएं एक दूसरे से बहुत भीतरी तोर पर जुड़ी हुई हैं, इनके भीतर मूल भूत अंतर करपाना थुड़ा कठीन होता है, और लेकिन याद हम इनका गहराई से अधेन करें, तो पाते हैं कि इसमें कहीं न कहीं जो लेखक है, उसके जीवन की जो निजता है, जो उसके जीवन का निजी अनुभो है, वो इन गद्दी की विधाओं की माध्यम से अधिक करके लिखन करने के लिए प्रतबद्ध होता है, लेकिन जब वो डायरी लिख रहा होता है, जब वो अपनी आत्मगत्था लिखता है, या उसके विशे में कोई जीवनी लिख रहा होता है, या रचनाकार स्वेम भी यद अपने जीवन के विशे में कुछ उन लेक करते हु इन विधाओं को हम दो भागों में बाट कर समझ सकते हैं, विध्यार्थियों, कथात्मक गद्य विधाएं और कथेतर गद्य विधाएं, कहानी उपन्यास नाटक और कथात्मक गद्य विधाएं, विधाओं के अंतरगत हम इनका अध्यन कर सकते हैं, इनके मूल में एक कथान खोती हैं, पूरी विधा उस कथानक के इर्दिगिद घुमती है, आम तोर पर ये विधाएं कल्पना से निर्मित होती हैं, इन्हीं के सहारे लेखक अपनी रचना को अपने विशारों को इनमें व्यक्ति करता चलता है, लेखक अपने अनवह संसार में रहते हुए इनकी आधोनिक काल में कुछ ऐसी गद्विधाएं विकिसित हुई हैं, जिनमें हम देखते हैं कि रचना का जो मूल आधार है वो कल्पना नहीं है, वरन वास्तिविक अनुभो होता है, लेखक वास्तिविक तथ्यात्मक गटना का वरन अपनी रचना में करता है, तब भी इसमें साहेतिक सौंदर अव्यक्त हो जाता है, डायरी, पत्रलेखन, संस्मरंड, यात्रा विर्तांत, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्टाज, आज विधाएं कत्हितर गद्विधाओं के अंतरगत आती हैं, इनमें वर्डित जो घटनाएं हैं, लेखक की कल्पना की उपज नहीं ह होती हैं, वर्ण उनके जीवन के समुचित, घटित हुई होती हैं, तब भी उनमें साहेतिक सौंदर अत्तिधिक प्रकर रूब में व्यक्त होता है, डायरी कोई भी लिख सकता है, डायरी लिखने का आशय है कि अपने रोजमर्रा के अनभोव को किस प्रकार से लिप अपनी दिन्चरिया को उसमें व्यक्त करे, डायरी को रोजाना मचा भी कहा जा सकता है, जिसका मतलब है रोज यानि प्रते एक दिन की घटनाओं का लेखा जोका, एक रचनाकार अपनी डायरी में कर सकता है, लेकिन ये कोई अनिवार शर्त नहीं है कि व्यक्त रोजाना ड डायरी लिखे, इसमें दिनों, सब्ताहों या कई महिनों के अंतराल के बाद भी वो अपनी डायरी में अपने वीते हुए समयों को समोता है, उसमें व्यक्त करता है, डायरी व्यक्ती प्रकाशन के लिए नहीं लिखता है, बलकि ये उसकी एक निजी इच्छा होती है कि वो अपने विचारों को, अपनी दिन्चरिया को, अपने शब्दों के माध्यम से अपनी डायरी में व्यक्त करे, ताकि उन्हें दुबारा पढ़ करके, वो उसके साथ एक तादात मस्थापित कर सके, और अपने जीवन को कुछ इस तरह से, तमाम तरह के उलजुनों, या संघर्षों से किस प्रकार से वो उन परिसित्यों में रहते हुए, उसने निजात पाई, कैसे उससे उबरा हूँ, कैसे उनसे जूच करके, एक समाधान तक पहुचा, इससे एक रचनाकार को, एक पाठक के रूप में भी अपनी डायरी से प्रेणा मिलती है, तो किभेक आलखंड के इंतराल के बाद पढ़ता है, तो उसे स्वयम ही उसकी डायरी प्रेणा देती है, प्रेणित करती है, और उसे कहीं न कहीं जीवन ततापरदान करती है, लेकिन हम देखते हैं कि डायरी लेखन को ज्यादा तर सामान नर्थों में हम समझते हैं कि अपने रोज की दिंचर्या ही उसमें एक लिखता होगा, किन्तो ऐसा नहीं है, इसमें वो दिनों, सताहों, कई महीनों के इंतराल को भी लिख सकता है, और इस प्रकार से हम देखते हैं कि डाइरी एक नितांत निजी लिखने, रचनाकार का, जब वेक्त अपनी डाइरी लिख रहा हो सोच सकते हैं, ये सोयम से सवाल कर सकते हैं कि सोयम के लिए कोई लेखक क्यों लिखेगा कोई डाइरी, क्या डाइरी लिखना स्वांता सुखाय लेखन है, डाइरी लेखन क्या आत्मा अलोकन का एक तरीका है, डाइरी में व्यक्तिमाज गटनाओं और अनभवों का क्या वर पर बारे में ज्यादा बेबाकी और निर्मम्ता से लिख सकता है। आम तोर पर विद्यार्थियों हम देखते हैं कि डारी लिखने वाले से ये पिक्षा की जाती है कि वहाँ उसमें कुछ इमांदारी से लिखेगा। इमांदारी से लिखना डारी की बुन्यादी शर्त है। इसके लिखक में आत्म बल का होना आवशक है। ये डारी लिखते समय विक्ति सत्य का आवरण डालने की कोशिच करता है। ये सत्य को पूरी बेवाकी के साथ अव्यक्त करने की आत्म शक्ति नहीं रखता है। तो डार का संबंद सत्य और असत्य से सदेव होता है यह ज़रूरी नहीं है डायरी में बातें लेखक अपरी द्रिष्ट के अनुसार ही लिखता है और यहां उसके द्रिष्ट अनवहों के विशलेशन में पूरी इमानदारी से विक्त हो रही होती है इसलिए डायरी उस लेखक के द्र जूदारी में नहीं लिखी जानी चाहिए क्या इसका ध्यान एक लेखक रखता है या एक लेखक को रखना चाहिए वैसे तो इसका फैसला इसका नेरे सुम मुझे करता है लेकिन आम तोर पर उन घटनाओं और अनुभाओं को डायरी में लिखने के लिए लेखक चुनता है जिने वहाँ अपने लिए महत्पूर समझता है या कोई साधान से अनुभो भी हो सकता है लेकिन उसका साधान से अनुभो में लेखक संभो है किसी गहरे सत्य का आलोक देख रहा हो किसी गहरे तथे को वो अपने सामने उस डायरी में उसका उलेक कर रहा हो इसलिए डायरी में घटना, अनुभो अतित महत्पूर्ण नहीं होता है ये बात हमने पहले भी आपको बताई इसलिए उसमें शिल्प का उतना महत्त नजर नहीं आता है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि एक रचनाकार के लिए तो डायरी का लेखन भी एक रचनात्मक चुनोती ही होती है क्योंकि रचनाकार का जो विक्तित हुए रचनाकार का जो अपना हुनर है वो उसकी डायरी में भी समलित होता है कत्थी की दृष्टी से भी और शिल्प की दृष्टी से भी डायरी अतिंत मातपूर्ण विदा है डारी के लेखन के सबसे बड़ी शक्ती ये होती है कि उसमें लेखक अपनी बात को मन चाहे डंग से रख सकता है लेकिन सत्य से बधा होने के कारण उसे बंध कर भी रहना पड़ता है वह सत्य को उजागर करने के लिए भाशा में नेत संभावनाओं का पूरा उपयोग करता है वह अपनी बात और अपने भावों तथा विचारों के नुसार भाशा और शैली को ढाल सकता है ऐसा करते हुए उसे अपने रचनात्मक छंता का अतिंत साउधानी से उपयोग करना पड़ता है अंत में प्रिविद्यातियों डायरी के बारे में यह समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है कि कोई भी पाठक किसी भी लेखक की डायरी को शिल्ब की उतकरशता के लिए नहीं पड़ता है अपितु उसमें लेखक के उस रूप को खोजना चाहता है एक पाठक जो अब तक उससे चुपा हुआ था जो उसने अब तक उस लेखक की अन्यान विधाओं की रचनाओं को पढ़कर नहीं प्राप्त किया था एक डायरी को पढ़ते हुए हमेशा पाठक इस बात की पेक्षा रखता है कि डायरी के माध्यम से वहाँ लेखक के निजी तोर पर उससे परिचय पा सकेगा उस लेखक के बारे में वो किस प्रकार की दिंचर्या से एक लेखक गुजरता है कैसे सोचता है क्या आम लोगों के जीवन से उसका जो जीवन है वो भिन्य है कहीं न कहीं डायरी के माध्यम से हम उसे ज़्यादा बारी किसे समझ सकते हैं लेख की विक्तित का या प्रकाशन भी वास्तों में डायरी में भाशा के माध्यम से ही होता है इसलिए डायरी में भाशा के जो रचनात्मा को प्योग है उसका किंद्री महतु हम कह सकते हैं कि होता है। डायरी और अन्य विधाओं की यदि हम तुलना करें और देखें कि डायरी और अन्य विधाओं के साथ डायरी का किस प्रकार से अंतरसंबंद है, डायरी किस प्रकार से अन्य विधाओं के रूप में जुड़ी होती है, कथितर गद्य विधाओं का जो तुलनात्मा कद्धेन हमें डायरी को समझने में वो सहायता प्रदान करेगी इसलिए हम डायरी और अन्य गद्य विधाओं की तुलना कर सकते हैं डायरी, आत्मकथा, संस्प्राण, यात्रा वित्तान और पत्र इन सभी गद्य विधाओं में लेखक के वास्तविक अनुभवों और उसके जीवन की तथ्यात्मक गटनाओं का वणन मिलता है विध्यार्थियों, इन सभी विधाओं के केंद्र में लेखक का स्वयम का जीवन होता है उसके स्वयम के जीवन का चिंतन और द्रिश्कोन नहीं थोता है इन सभी विधाओं में कहीं न कहीं तथ्यात्मक सूचनाओं का संप्रेशन होता है लेकिन ये लेखक का उद्देश नहीं होता है कि वो किवल वो इन सूचनाओं को अपनी डायरी का हिस्सा बनाते विए उसे व्यक्त करें यदू उसने मात्र सूचनाओं को संप्रेशित करने के लिए इन विदाओं का उपयोग किया है तो इनकी व्यवारी उपयोगता तो नहीं रह सकती परंतो साहितिक या कलात्मक उपयोगता इसमें जरूर छीन होगी ऐसे किसी सामगरी को हम साहितिक रचना की श्रणी में कदाचित नहीं रख सकते हैं डारी और आत्मकथा की अधिम बात करें तो डारी आत्मकथा का ही एक रूप है आत्मकथा में भी लेखक अपने जीवन की कहानी को कहता है डारी के पन्नों में भी लेखक अपने जीवन के बारे में ही बताता चलता है जब आत्मकथा का लेखक अपनी जीवन की कहानी दूसरों को सुनाना चाहता है तो उसका शोता या पाठक उससे अलग होता है उसका एक उदेश होता है अच्छी आत्मकथा आत्म साक्षातकार का ही एक रूप होती है लेकिन वह इसके लिए आत्मकथा नहीं लिखता है उसके जीवन में कुछ ऐसा होता है जिसे वह दूसरों को सुनाना चाहता है यही कामना उसे आत्मकथा लिखने के लिए प्रेलित करती है इसलिए हर आत्मकथा का एक अंतर नहीं तो देश होता है वह पूरी रचना उस देश से बधी हुई चलती है और एक लेखक आत्मकता का उसी उद्देश्य की पूर्ती के लिए अपनी रचना को गती देता है उसे एक सुरूप पर दान करता है डायरी में कुछ भी ऐसा नहीं होता है विद्यार्थियों डायरी अपने शुद्ध रूप में सुयम को संबोधित करती है सुयम को संबोधित करते हुए रचती है उसका लेखक ही उसका पाठक होता है प्रथमता वह आत्मसाक्षातकार का शुद्ध रूप है अपने आप से संबाद ही उसका उद्देश होता है इसलिए डायरी में कई संकेत अनकहे रह जाते हैं कई बड़े प्रकरण संकेत में सिमट कर रह जाते हैं जबकि आत्मकथा में लेखक उस पूरे प्रकरण को विस्तार से प्रिष्ट भूम सहिद लिखता है आत्मकथा प्रकाशित होने के लिए ही लिखी जाती है जबकि डायरी प्रकाशित होने के लिए कोई भी रच्राकार नहीं लिखता है इसलिए आत्मकथा में लेखक, तथों और घटनाओं को जोड़, तोड़, मरोड़ कर अपनी हित में या अपनी दिर्ष्ट से भी प्रस्तुत कर सकता है उसे आत्म अउचित की स्थापना की भी चिंता होती है डायरी लेखक के लिए के सामने मजबूरी रही होती है क्योंकि डायरी हमने बताया कि वो उसके निजी जीवन के अनुभों को व्यक्त करती है डायरी कभी भी सामानत्याक कोई लेखक प्रकाशित होने के लिए नहीं लिखता है वो अपनी निजी अनुभों को अपने एक दोस्त से जैसे कोई विक्ति साझा करता है वैसे एक डायरी कार एक डायरी लेखग अपने अनुभों को अपने डायरी के माध्यम से उससे गुप्तुगू करता है उससे साजा करता है तो कहीं न कहीं जो डायरी विधा है वो आत्मकथा की विधा से बहुत निजी तोर पर लेखग से जुड़ी हुई विधा होती है और जिसके नाते से एक लेखक, एक रचनाकार इनमें अपने आपको व्यक्त करता है, इसलिए वह अपनी तरब से उसमें कोई सत्य प्रगट नहीं कर सकता, वह अपनी गलतियों, कमजोरियों को सुईकार करता चलता है, आत्मकथा लेखक अपनी गलतियों के लिए कुछ बाहिकार ढूट कर, उन्हें मानुए कमजोरी के रूप में प्रस्तुत करके पाटक की सहनभूत भे प्राप्त करना चाहता है, आत्मकथा का लेखक वस्तुता अपनी परवी करता है, डायरी का लेखक अपने आप से जिरह करता है, वह स्वयम के विरुद्ध नेड़े भी लेता है, इसलिए डायरी की जो विशेवस्तु है, एक दिन की होती है, जबकि आत्मकथा का जो लेखक है, वो अपने संपूर्ट जीवन का पुन्राव लोकन करता है, आत्मकथा का नेड़े लगभग मंजिल के पास पहुंचने पर किया जाता है, जीवन के किसी नेड़ायक मोर पर भावना का उदे होता है, जीवन के अन्भों के बारे में लेखक की एक अस्पश्टराय बन जाती है, वाद जब पीछे मुणकर अपने जीवन को देखता है, तो उसका सारा जीवन इसमृत के रूप में उसके सामने आ जाता है, जिसे व्यक्त करने की या बहुतायत लोगो तक पहुचाने के एक छट-पटाहट वो अपने भीतर महसूस करता है, और फिर वो आत्मकथा लेखन की और उन्मुक होता है, इसलिए आत्मकथा इसमृत पर निर्भर रचना होती है, कहीं न कहीं वो पूर्टया इसमृत आधारित होने के कारण अनेक तथ्थ और चली जाती हैं, जिन्हें लेखक चाह कर भी उसे इसमृत का सुरूप नहीं दे पाता है, सुयम के अंतराल में कुछ बातों को मानो सभावतिया भूल जाता है, कुछ बाते हमें महतुहीन लगने लगती हैं, वह सब चीजे आत्मकथा में छूट जाती हैं, क्योंकि एक समय जो बातیں बहुत महतु रखती हैं, एक लंबे अंतराल के बाद उन बातों का महतु जीवन में नहीं रह जाता है, आत्मकथा लेखक के सामने भी इस तरह की चुनोतियां होती हैं, जिन्हें लेखक चाह करके भी अपनी रचना का हिस्सा नहीं बना पाता है, उन सब सब का ए रचना करने की कोशित करता है जिस छण हम उनमन्भों से गुजर रहे होते हैं वो छण हम क्या सोच रहे होते हैं या डायरी का कत्थे ना कि आत्मकथा का कत्थे डायरी में वस्तुता देखा जाए तो जो भी रचनाकाल लेखता है वो आस्तवित्ता के अधिक निकट होता है क बातیں उस रूप में उस जीवन्त रूप में या उस प्रकर रूप में नहीं आ पाती हैं, हलनकि रचना कार अपनी कोशल और प्रतिभा के बल पर उसें डायरी की विज की बराबर या संतुल जीवन्ता ला देता है या उसी प्रकार की समविदना उसमें उत्पंड करने की छम रखता हो ये एक अलग बात है लेकिन डायरी लेखन में जो बातें स्वभाविक रूप में आ जाती हैं और वही बातें उसी रूप में लिखने के लिए आत्मकथाकार को अपने आत्मकशल लेखनकशल का प्रियोग उसमें करना पड़ता है तो यहां आत्मकशल का कथ है डायरी में तात्कालिक प्रत्क्रिया होती है ऐसी बातें हो सकती हैं जिन्हें आगे चल का सुएम लेखक ही न कार दे किन्तु डायरी लेखन में वो बातें उस समय एक लेखक लिख लेता है डायरी के लेखन में वास्तों में निरंतरता होती है इ वह पूराने विचारों को त्याग करने विचार ग्रहन करता है। ये वहचारी के आत्रा लेखक को समझने में वास्तों में सहायक होती है। आत्मकथा में जो लेखक अपने अंतिम निश्कर से देता है, वह उसके प्रतिनिद विचार होते हैं। इसलिए डायरी में विचारों को हम लेखक की अंतिम प्रामारिक या प्रतिनिद राय नहीं मान सकते हैं। क्योंकि एक समय विशेस में जो बाते मन में आती हैं, डायरी का लेखक अपने बातों को जियू करते हो अपने डायरी में लिख देता है। लेकिन साल, दो साल या एक लंबे अंतिराल के बाद स्वयम लेखक ही उन विचारों से उन बातों से तफाक नहीं रखता है। उन विचारों के साथ स्वयम को भी खड़ा होता नहीं पाता है। इसलिए कहीं न कहीं जो डाइरी है वो रचनाकार के विकास के रूप में हमारे सामने एक रचना बन करके आती है जिसमें ये संभावना बराबर रहती है कि इसमें व्यक्त जो विचार हैं वो तातकालिक रूप में लेखक के सुभाव और विचार और उसके देश्टकोंड को विद्यार्थियों तो जब कोई व्यक्त किसी दूसरे व्यक्त के बारे में किसी तीसरे व्यक्त को कुछ बताना चाहता है तब वहाँ सिधे अर्थों में हम कहें कि लेखन की वो लेखन की संस्मन की विधा को अपनाता है डायरी लेखन और पाठक एक ही विक्त होता है जो डायरी का लेखक होता है और उसका जो पाठक होता प्रारंबिक वो एक ही विक्त होता है कि क्योंकि जो डायरी लेखक लिख रहा होता है वो उसे कोई किसी पुस्तक की रूप में रचने का प्रयास नहीं करता है अपितु अपने जीवन को अपने से ही साजा करता है, जबकि संस्मरण लेखक की विधा को अपनाता है, जब कोई लेखक संस्मरण को अपनाता है लिखने में, तो वो उससे भिन्न होता है, वह अपने लिए ही लिखता है, लिकिन संस्मरण में कोई पाठक होता है, वो किसी प संस्मरण आत्मकथा के अधिक करीब होता है संस्मरण का जो देश होता है वो पराया सामाजिक द्रिश्टकूर से वहत्थपूर विक्त के बारे में कुछ नहीं बाते बताने का होता है संस्मरण का जो नायक है या जो उसकी विशय वस्तू है संस्मरण की वो सामाजिक व्यक्ति केंद्रित होती है आम तोर पर हम देखते हैं कि अतिसामान व्यक्त का संस्मर्ण पराया नहीं लिखा जाता है लेकिन ऐसा अनिमारी भी नहीं है एक लिखक किसी पर भी संस्मर्ण लिख सकता है किन्त पराया वो कहीं न कहीं किसी विशुष्ट व्यक्त पर ही संस्मन लिखा जाता है पंडित जवाला नेरूजी, प्रेमचन, अलबर्ट, आइंस्टीन, बिरजू महाराज जैसे लोगों पर अनेक संस्मन लिखे गए हैं हमारे साहित में पाठक इनको जानता है, वह इनके बारे में और भी बहुत सारी बाते जानना चाहता है इसलिए वो संस्मन का धेन करता है इसलिए एक सामान आदमी भी इसके बारे में अपने संस्मन सुना सकता है संस्मन में लेखक, संस्मन जिस व्यक्त के बारी में है और पाठक ये तीन बिंद होते हैं डारी में लेखक ही पाठक होता है, लेखक अपने बारे में भी डारी लिख सकता है इस तरह ये संभवे की डारी का विशय भी लेखक स्वयम हो सकता है पाठक और लेखक तो वह होता ही है प्रिय विद्यार्थियों संस्मण में लेखक से इतर किसी व्यक्ति अथवानायक का होना आवशक है सिर्फ अपने बारे में कही गई बातें संस्मण की स्रेणी में नहीं आती है संस्मण का विशय होना अनिवार है उसमें एक विशय का होना तरह करना पड़ता है जिबकि डायरी में किसी पूर्व निरधारित विशय के लिए लेखक बात दे नहीं होता है उसमें कहीं न कहीं वो अपने जीवन की दिन्चरिया को ही व्यक्ति करने के लिए प्रतबद होता है संस्मर्ण में भी आत्मा व्यक्त की संभावना अधिक होती है लेखक अपने बारे में भी बीच बीच में कुछ-कुछ बाते कहता चल जाता है दरसल संस्मर्ण का विशय दो व्यक्तियों का साजह अनुभव होता है लेखक और विशय जिस विंदू पर आकर मिलते हैं उसका वर्णन संस्मर्ण का कत्थ होता है लेखक अपने बारे में जो कुछ भी कहता है उसका संभन्द प्रस्तुद व्यक्ति से कुछ-कुछ-कुछ होता ही है इसी तरह प्रस्तुद व्यक्ति का कुछ न कुछ संबंद लेखक से होना चाहिए जिस व्यक्ति को हम नहीं जानते हैं उसका संस्मान लिखने का हम जोखिम नहीं उठा सकते हैं ना हमें अधिकार होता है इसी तरह उस व्यक्ति के बारे में हम वही बातें लिख सकते हैं, जितना कुछ हम उसके बारे में स्वेम जानते हों, देखते हों, महसूस करते हों, हम सुनी-सुनाई बातों पर संस्माण नहीं लिख सकते हैं। संस्माट के द्वारा उस व्रक्त के बारे में अपनी गवाही देते हैं, समाज में पूर में पचलित बातों को पुष्ट करते हैं, संस्माट लिख सकते हैं, उस व्रक्त के बारे में भी हम नई बाते कह सकते हैं, तो ऐसे में एक संस्माट लिखने के लिए सबसे पहले उस व लिख सकते हैं, कोई दूसरा नहीं लिख सकता है, निजी निजिता संसकरण और डारी की भी अपनी विशेष्टा है, संसमर्ण में आप कोई गोपनिय रहस उद्गाटित करें, ऐसा आवशक नहीं है, संसमर्ण प्रकाशन के लिए लिखा जाता है, इसलिए उसमें लेखक आत आत्मकथा के बहुत करीब होता है, संसमर्ण भी आत्मकथा की तरह इसमर्ट से लिखा जाता है, इसमें भी कुछ बातें छूट जाती है, कुछ बातों को गयर जरूरी मानकर लेखक उन्हें स्वैम छोड़ देता है, प्रासंगिक दिश्च से मूलवान बातों को भी वह इ जाता है, तभी तो वह इसमर्ण है, इसके लिए वह डायरी का सहारा ले सकता है, परंतों उसका कथ डायरी से अलग हट जाता है, डायरी का जो लेखक है, लेखक भी है और अपनी डायरी में संसमर्ण का उप्योग भी कर सकता है, परंतों उसके कथे का उदेश थुड़ा ब कथा लेखर में ले सकता है किन्त डायरी लिखने के लिए उसे किसी प्रकार की सामगरी के आवशक्ता नहीं है क्योंकि ये वो उसके जीवन में प्रति दिन घटित होने वाली घटनाओं पर अधिक केंद्रित होती है या उसकी दिन चर्या हुई उसके जीवन या अपन की का ज अपने इनी सब बातों को समाहित करता है इनी सब बातों का उलेख करता है इसी प्रकार हम देखते हैं कि डायरी और यात्रा वृतान्त में क्या अंतर है और यात्रा वृतान्त और डायरी विधा दोनों एक दूसरे के लिए दोनों विधाएं साहिक है ये भी एक विचारण अस्थान विशिस की विवीचना अपनी यात्रावितांत की माध्यम से करना चाहता है जाहिर है कि ऐसे वर्णन उन अस्थानों का होता है जहां लिखक स्वेम गया हो जो अस्थान लिखक को स्वेम पसंद हो सुनी-सुनाई बातों के आधार पर यात्रा वृतांत भी लिखना सम्भो नहीं है यात्रा वृतांत में उस अस्थान विशिस का विशिस वर्णन देना आवशक नहीं होता है यदा आप उस अस्थान विशीज पर जाएं, जैसे हम किसी होटर में जाएं या वहाँ पर रुकें, किसी अस्थान से कुछ चीजें खरीदें, खाना इत्याद करें, ये बाते हमारी यात्रा बृतान्त के लिए आवशक नहीं है, एक अच्छे यात्रा बृतान्त में तथ्य को उर्जा मिले, प्रेना मिले, कई न कई उससे उससा और उसका उससा बर्धन हो, ज्यान बर्धन हो, तो यात्रा बृतान्त के माध्यम से लेखक प्राया इन बातों का भी ध्यान रखता है, उधारन के लिए किसी शहर में पुराना किला या घंटागर बना हुआ हो, ये ए अब उस घंटागर या पुराने के लिए को देखकर, लेखक की मन में जो भावनाय जागरित होती है, लेखक उन बातों, उन चीजों को देख करके क्या अनुभो करता है, किस प्रकार की अनुभूत को वो महसूस करता है, और कैसे फिर वो उसे कैसे रचरात्मक रूप में अपने लेखन का हिस्सा बनाता है, ये देखनी की बात होती है, लेखक की कल्पना कहीं न कहीं इसमें अधिक सक्री होती है, उसका युगदान होता है, उन सबका वरण पर्यटक नर्देशका में नहीं होगा, ये कल्पना शिलता और जो भावकुलता है, भावक्ता है लेख हम उसे यात्रा वृतांत का कते ही नहीं मान सकते हैं यात्रा वृतांत को डायरी के रूप में लिखा जा सकता है और डायरी संस्मर्ण के रूप में भी लिखी जा सकती है इसको इस रूप में समझा जा सकता है कि डायरी का लेखन उस दिन का होता है उस दिन एक दिन यद आप किसी विशय सथायन पर गए हूँ तो उसमें आप उसका ऊवर्ण कर सकते हूँ डारी का यह सा यात्रा वियर्तांत का एक रूप हो सकता है यह भी हो सकता है कि आप अपनी यात्रा संपन्न करने के बाद उसका ऊवर्ण करने बैठे हूँ इसे में इसपष्ट है कि ऐसा आप इसमृत के आधार पर ही करेंगे भले ही यात्रा बृतान्त डायरी की तरह उस दिन लिखा गया हो या लिखा जा रहा हो परन्तु उसे अपनी उसी दोरान लिख लिया जाता है जब तक कि यात्रा का अनुभो आपको याद हो इसलिए यात्रा के 10-15 दिनों के भीतरों से लिख लिया जाना आउशक होता है इस तरह या सजीव इसमृत का लेखन होता है यात्रा बृतान्त का एक लक्षई भूत पाठक होता है ये पाठक डायरी के पाठक से थोड़ा विन्य होता है जहां रचना किसी व्यक्त को संभोधित होती है महां लेखक में आउचारिक्ता आ जाती है आप ठीक से वाक्त के बनाते हैं पूरी बात भूमिका के रूप में लिखते हैं आइस्पिष्टता से यात्रा बृतान्त का लेखक बसता है पृतेक संप्रेट को समझने की कोशिस करता है या लिखते हुए संप्रेशन के नियमों को ध्यान में रखता है या रचना कौशल डारी से उसको अलग करती है यात्रा बृतान्त का कोई न कोई उद्देश अवश्य होता है आम तोर पर किसी अस्थान विशेश के संदर से या वहां की सामाजिक सांस्कृतिक जिंदगी से प्रेरित होकर ही लेखक यात्रा करता है यात्रा के लिए प्रेरित होता है और उस अस्थान विशेश की यात्रा करके एक नए अनुभो से गुजरता है उसके भीतर कुछ ऐसी भावनाएं उत्पन्न होती हैं या उसे प्रेरित करती हैं ताकि वो यात्रवरतान लिखने के लिए बाद दोस्त होता दिखता है। कहीं न कहीं उन अनुभों को पाठकों के साथ साजा करना चाहता है। उसके भीतरी आकांच्छा होती है कि उस अस्थान विशेश पर वो जाए उसे उस लेखक की देश्टे से भी एक बार देखे वो अपाठक के साथ संप्रेशन की स्थित्य में आना चाहता है। हिंदी में अग्ये और निर्मल वर्माने बहुत उत्कृष्टे यात्रा वितान्त लिखे हैं। और इन यात्रा वितान्तों को यदि विधार्थी पढ़ते हैं तो उनको यात्रा वितान्त के विशेय में और अधिक इस्प beautatta मिलेगी। तो इसलिए हमें यात्रा वितानत को पढ़कर के ही उनके बारे में समझा जा सकता है। इसी प्रकारी अदम उदारण के तौर पर डायरी लेखन की बात करें तो डायरी लेखन विधा मोहन राकेज की जो पाट करम में रखी गई है उसमें एक छोटा सा दृष है जो डायरी के माध्यम से मोहन राकेज दी कहते हैं और आप देखेंगे कि उस छोटे से अंश को पढ मोहन राकेज की डायरी में 1958 का एक किस्सा है एक दिन का 26 जनवरी का वो लिखते हैं हवा में वासंती स्पर्ष है समय अच्छा अच्छा लगता है ऐसे में अनायास मन होता है कि हलकेल के स्वर में किसी से बात करें अपने चारों और घर की मिठास घर की उश्वनता हो किसी के हाथ चाय की प्याली ला कर दें और प्याली के साथ वा हाथ भी थाम लें हलका सा खिचाओ हो होट मदिर मुस्कराहट से फैल जाएं परंतिया सब कैसे हो जिससे इस सब की आशा की थी उसने तो उस दिन रेखा खीची दी जिससे वस्तुता आशा की पूर्ती संभो है उसके अपने बंधन हैं अपने दाइत्व हैं एक भरा पूरा घर है जहां उसे अपना एक निश्चित रोल अदा करना होता है और मैं इस एकांत से इस वीरानगी से समझोता करने के प्रत्न में हूँ जिससे किसी रूप में तो जीवन की धूरी बैठ जाए लिखने पढ़ने में अपने को पूरी तरह खूल लिया जा सकता है क्यों न उस आस्पेक्ट को मन से निकाल देने का प्रत्न किया जाए प्रत्न मात्र से ही तो परड़ाम नहीं निकल जाता वस्तुता ट्रेजडी हुई है उसमें मेरा डुनुलापन ही तो कारण है तो इस प्रकार से हम देखते ह कि मुहन राकेश जी इस डायरी में कितनी निजी बातों को अपनी मन की उस वास्तविक व्यथा को व्यक्त करते हैं डायरी के पन्नों में उन्होंने कभी सोचा नहीं होगा कि उनके डायरी का या पन्ना एक साहितिक विधा के रूप में हमारे पाठक भी पढ़ने के रूप कि दिन उनकी क्या माना इस्थिती थी उनकी मन में क्या बाते चल लही थी किन कारणों से चल लही थी और क्या लेखक भी एक सावान व्यक्त की तरह कहीं न कहीं संबंधों के रिष्टों के तुर्पाई में उल्जा हुआ था और उसे ले करके वो तरह तरह के विचार अपने म में पनबते हुए देख रहा है उससे व्यक्त कर रहा है तो इस प्रकार से डायरी लेखन में लेखक कितनी नीजी बातों को अपने डायरी में लिखता है और कहीं न कहीं पाठक इने पढ़ करके स्वेम को भी उन विचारों के साथ उड़ता हुआ, बहता हुआ, प्रवाहित ह होता हुआ पाता है मोहनदाकेस की डायरी का यद हम सारवत बात करें तो इस डायरी में जालंधर में रहते हुए उन्होंने 26 जनुरी 1958 को और 27 जनुरी 1958 के दिल ये डायरी उन्होंने लिखी थी अपनी प्रसंचित मन इस्तिती का जिक्र करते हुए लेखक हवा के रुमानी प् आमना करता है उसका नाम नहीं लिखता है वह आश्वस्त स्नेहिल और घरीलिव संबन्ध की कामना करता है एक आम व्यक्त की तड़ा जीवन यापन करने की इच्छा लगता है वह चाहता है कि किसी के हाथ चाए की प्छाइली याकर कोई उसे दे दे इस्सी सुगतनक पलपन पारिवारिक दाइत्वें जो उसके लिए चाह करके भी उसका नहीं हो सकता है लिखक अपने जीवन के इस खालीपन से बहुत परिशान है अपने इस खालीपन को वो अपने इस डायरी में साजा करता है उसे लिखता है और लिखते हुए कहीं न कहीं वो एक दोस्त के तरह इतना वो खो जाए कि उसे रिष्टों के इस फालिक खालिपन की अनभूत ही ना हो। भावनात्मक रिष्टों को मन से वो हमेशा के निकालने की इच्छा रखता है। क्या ये संभव है? इसके लिए वा कहीं अपने धुल्मुन पन को ही दोशी मानता है। शिमला के एक दृष्टांद का उलेख करता है लेखक इस डायरी में वो कहते हैं कि किसी हितैशी महिला मनोर्मा साहनी ने कहा था कि जब मन नहीं है तो ब्याह क्यों करते हो? मना कर दो। लेखक भी सोचता है कि वेणा को पत्र लिख कर दे ही दे रात के वाता उरण का जिक्र करते हुए डायरी का लेखक मोहन राकेश दे लिखते हैं कि वह बहुत ठक गए हैं और सो जाने की इच्छा रख रहे हैं पर उन ठकते ही नहीं हैं ठक भी गए तब भी नीद नहीं आ अजीब सी उलजन है उनकी मन में नीद आ भी जाए तो थका नहीं मिरती सुबा ऐसा लगता है मानों 10 गंटे दफ्तर में काम करके घर आये हूँ अगले दिन 27 जौनरी 1958 की डायरी में लेखक ने वेणा को पत्र लिखा और उस पत्र का उद्रत करते हुए लिखा है कि वेणा के पत्र का जबाब देते हुए मोन राकिस जी लिखते हैं सारे शहर में कोई जी भर कर बात करने के लिए व्यक्त नहीं मिला सिर्फ उसका चेहरा मिलता है मानुए संप्रेशन की या कमी लेखक को खलती है फिर वेणा का पत्र पढ़ता है कितनी बार बता चुका हूँ कि मा बस पर सफर नहीं कर सकती मतलब या कि मा ना आये तो लेखक भी नहीं आ सकता लेखक सोचता है कि वहाँ जाने से भी मन इस्थिर हो जाएगा क्या या तै है लेकिन सूचित कर रहा है कि इन दिनों वाल लिखने पढ़ने के कारियों में लगा हुआ है फिर वाल वेडा से मोन राकेस यहाँ फिर डायरी लिखने की पेना का उलेख करती हुए कहते हैं बहुत कुछ ऐसा भी संप्रेशन होता है जिसे बात के रूप में देखें तो कुछ भी नहीं होता पर होता वा बहुत कुछ है लेकक सोने से पहले उमनने वाले उसकुछ को संप्रेशित करने के व्याकुलोडता है उसकुछ की अव्यक्ति का एक रूप ये डाइरी है लेखक अपने आपको अव्यक्ति करते हुए आगे कहता है कि उसमें धायरे नहीं है वह प्रतिक्षा नहीं कर सकता है किसी का जो हो ना है वह हो जाए मोसम बदलना है तो तुरंत बदल जाए परंतो ऐस होता कहा है जीवन में इसमें भी तो निराशा ही अधिक हात लगती है अपने अकिले पंच से मुक्ति पाने के लिए लेखक बार-बार इच्छा रखता है कामना करता है कि उसके आसपास जो व्यक्ति हैं ना सही एक भावना रहे उनके साथ जुड़ी रहे उसके रहने का व स्वयम भी अपनी मुस्कराट से छला जाता है इससे तो अच्छा है कि वा किसी अपरचित देश की संगीत सुने या उपन्यास पढ़े या घूमे फिरे या रोज नीत की एक गोली खा कर सो जाए लेखक को लगता है कि चिंतन सोचना विचारना एक बिमारी है जो अकेले मे बढ़ती है अकेले में व्यक्ति को अधिक परिशान करती है अधिक उलजाती है लेखक को लगता है कि इससे मुक्ति पाने के लिए चार छे रोज के लिए दिल्ली उसे हो राना चाहिए फिर वापिस आकर काम करेगा इसकी सूचना वो पत्र में देता है लिखता है पत्र सम अपनाओं में मीठे खयालों में क्यूं उलजते हो इस तरह से उलजने से क्यों काम प्रभावित होगा जीवन और समस्याओं में उलज जाएगा निस्तेज और निर्जियू सा परतीत होने लगेगा तो कई तरह से लेखक अपने आपको समझाने के कोशित करता है तो इस डा जो अपने खालीपन को कहीं ने कहीं अपनी डायरी के माद्यम से अनवरत व्यक्त करता चलता है जो एक सामान परिवार या पारिवारिक रिष्टों में जीवन यापन करनी के आकांच्छा रखता है लेकिन कुछ ऐसी विपरीत परिस्थितियों के चलते वो वैसा जीवन नही जी पाता है या उसके नसीब में ऐसा जीवन जीना संभव नहीं दिखता है जैसा आम लोगों के जीवन में होता है तो हम देखते हैं विद्यार्थियों की डायरी के जो विश्ष्थाएं हैं वो यही हैं कि लेखक अपने निजी जीवन को व्यक्त करते ही भी एक जब रच पर पाठकों के सामने रख देता है जिजे पढ़कर पाठक भी प्रिरित और उत्परिरित होता है और कहीं न कहीं वो अपने जीवन के इस तरह के निजी संगर्शों से बाहर निकलने का रास्ता खोज लेता है या खोजनी की उसको प्रेड़ा मिल जाती है हम डायरी की इसे रचना के रूप में देखें तो हम पाएंगे किसी नितान तथ्यों का नितान तभाव है इसमें किसी भी तथ्य का या किसी भी भावना को विक्त करने के पूर्व लेखक ने तथ्यों का व्यवरा नहीं दिया है कौन सी घटना किस कारण से हुई है कौन सी घटना किस जिम्मिदार है, इन सब बातों पर वो अपना समय जाया नहीं करता है, वो कि वल अपनी उन कालपणिक और प्रेमिल बातों को बस वो व्यक्त करता चलता है, या कहीं न कहीं जीवन के खालीपन के चेटपुटाट को अपनी डाइरी का हिस्सा बनाता है. इसे रचना के रूप में देखें तो हम पाएंगे कि इसमें तथ्यों का अभाव होने के बावजूद भी ये बहुत प्रेड़क डाइरी है टैरी का उद्देश हम जान सकते हैं उसमें हमें कोई खास जानकारी मिलती हो सो बात नहीं है तत्य नहीं है तत्यों के संकीत है जिनें लेखक जानता है उसे पता है उन तत्यों के प्रत्मान्चिक प्रत्क्रियाएं लेखक ने व्यक्त की है ये दुने वार नहीं लिखता तो स्वयम ही भूल जाता इसलिए एक संकेश सुचक वाक्त लिखकर आगे बढ़ जाता है उधारण के तोर पर लेखक लिखता है जिससे इस सबकी आशा थी जिससे आशा थी वो उस व्यक्त का नाम नहीं लिखता है उसे अपने संबंदों का उधगाटन नहीं करता है लेकिन वो लिखता है कि जिससे इस सबकी आशा थी उसने तो उस दिन लेखक खीच दी इस वाक्त का संपूर अर्थ लेखक जानता है हम नहीं जानते हैं लेखक ने हमें सिवाक का अर्थ नहीं समझाया है क्यों? क्योंकि लेखक ने हमारे लिए अर्थात पाठक के लिए इस डारी को नहीं लिखा है उसने तो अपने लिए लिखा था और ये संकेत को भी वहा कभी नहीं समझ सकता है ये डायरी के लेखक की अपनी विशेष्टा है यद लेखक संस्मर्ण यात्रा व्रितान या अत्मकता लिखता तो इस प्रक्रण का अवशुलेख करता इसका विस्तार से व्योरा देता डायरी में वर्णे तिनमानसिक प्रतकरियाओं के से हमारे सामने लेखक के रूप में एक ऐसे भावग व्यक्त की तस्वीर उभर कर सामने आती है जो रिष्टों की उश्मा से जीना चाता है रिष्टों पर निर्भर रहना चाता है एक सामान पारेवरिक जिवन की आकांचा रखता है वह चाता है किसी का हाथ चाय की प्याली लाकर दे आत्मेता की कामना और उसके अभाव की पीड़ा का ऐसा दर्द जिसे किसी दुनियादार आदमी को नहीं समझाय जा सकता हम उस लेखक की डायरी को पढ़ते हुए मैसूस कर सकते हैं प्रतेक पाठक इस डायरी के अंशों से गुजरते हुए ये पाता है कि एक बड़ा लेखक भी एक सामान एक मामली व्यक्ति की तरह उस समवेदनाओं के खालीपन से बहुत ही पीडित है दूसरे लेखक स्वेम भी जानता है कि इस दर्द का इलाज संभो नहीं है इसे सहना ही पड़ता है जीवन के प्रतेक च्षण प्रतेक पड़ाओ पर फिर काम करे और ठक जाए ठक जाए तो सो जाए पर तो दर्द की सीमा यहां तक नहीं है कि नीद आती है तो ठकान दूर नहीं होती दर्द की दवा की नर्थक्टा का एक एक सास ही लेखक को डायरी जैसे मिजी और आतमी लेखन की और प्रेरीज़ करती है यानि कि इक लेखक के तोर पर लेखक लिए जो दवा नहीं कर पाती है जिस दवा को खाने के बाद भी लेखक को नीद नहीं आती है वो डायरी के उन पन्नों में अपने जीवन को रिखांकित करके अपने डायरी में अपने आपको साजा करके करते हुए लेखक को नीद आ सकती है या लेखक थकान तक अपने को पहुंचा सकता है जिससे उसे नीद आ सके दो दिनों की इस डायरी म निरंतर्ता है सातत रूप में ये डारी लिखी गई है जो दर्द पहले दिन की डारी में है वही दर्द दूसरे दिन भी लेखक के भीतर जहन में मौजूद है इस दिन वीरा को पत्र लिखा गया है इस पत्र में भी वही आत्मसाक्षातकार है अपना ही उतावलापन है, आइस्थिर्ता है, दिवास अपने आकांचा है लेखक एक ऐसी भावना को अपने आसपास देखना चाहता है जो मेरे तक्ये के पीछे आखड़ी होगी, मेरे बालों को सहला देगी जाहिर है कि यादिवास अपने देनिक जीवन में अनेक कश्टों को ने उता देता है अनेक पीडाओं को जन्व देता है, ये पीडाएं डायरी की अनशों में मौझूद है यही एक डायरी कार की सफलता भी है, यही पाठक के लिए डायरी को पढ़ने की विवश्टा भी है आत्मसाक्षातकार की रूप में लिखी गई, इस डायरी में किसी प्रकार की भूमिका नहीं है लेखक ने अपने वोर से किसी प्रकार की भूमिका इस डायरी की लेखन में नहीं लिखी है लेखक किसी अनिको संबोधित नहीं करता है इसलिए इसमें आवचारिक लेखन की दिर्ष्ट से अनिक खामिया कमिया दिखाई देंगे लेकिन उस एक दिन लेखक क्या महसूस करता रहा इसकी तस्वीर उस दिन डायरी में पूरी तरह से उपलब्द है और यही इस डायरी को सबसे बड़ी मात्पूर्ण चरण पर पहुँचा देती है यही इस डायरी की सबसे बड़ी उपलब्धी भी है इस रूप में या किसी भी डायरी के उपलब्दी हो सकती है जो पाठकों को सोचने के लिए विवश्च करे जो इसे पढ़ने के बाद कहीं न कहीं अपने जीवन के उस फालिकपन को भी टटोल सके महसूस कर सके और इस रूप में हम देखें तो मोहन राकेश की ये डायरी अतिन सफल विधा के रूप में हमारे सामने आती है डायरी आत्मसाग छातकार के विधा है ये मैं पहले ही बता चुका हूँ इसमें व्यक्ट अपने आप से समवाद करता है मोहन राकेश की इस डायरी के अंश के दो दिन की लेखन की मनास्तिती का बहुत ही सुन्दर चित्रन लेखक ने किया है इस मनास्तिती का विशेश संदर्व है इस संदर्व का खुलासा डायरी में नहीं है लेकिन उसके प्रभाव का चित्र अतिन प्रभावी रूप में डायरी में अंकित हुआ है यही डायरी की सफलता है एक उधारन देते हुए मैं इस बात को इसपश्ट करना चाहूंगा मुहनराकेश जी लिखते हैं अपनी इस डायरी में जब भी मन उखडने लगता है चाह होती है वेना को एक पत्र लिख दे उसे बुरा लगे या अच्छा लगे किन्तु लिख दे सच में उसकी आत्मेता किस तरह अच्छा लेती है कैसे मानू कि वा मेरे लिए पराई है और किसी और के लिए अपनी है मौराकेश ने अपनी मन की उल्जन को भी डायरी में दर्ज किया है मन में अगर बेचैनी है मन में मन अगर स्थिर नहीं है मन यदि उतावला है तो काम अपने को लगाए रखने में या किसी काम में अपने को लगाए रखना बहुत मुश्किल का काम हो जाता है काम में मन नहीं लगता शरीर पर भी उसका अनकूल अशर नहीं होता वे लिखते हैं आगे इसी करम में के लिख रहे हैं कि किसी तरह ठक जाएं लिखा किसलिए लिख रहा है कि वो किसी तरह से अपने को लिखते हुए थका ले, जिसे उसे नीद आ जाए, मगर वी डंबना ये है कि कितना भी थकनी की कोश्च करे पूरा थकते नहीं, लिख जाते है तो नीद नहीं आती है, और नीद आती है तो थकान दूर नहीं होती है, ऐसे सुबा उठते हैं जिसे दस गंटे दफतर में काम करके घर लोटे हूँ तो लिखक काल रचनाकार अपनी इस रचना में इतना मश्गूल हो जाता है कि उसे और कोई रास्ता नहीं दिखता है अजीब सी तडप और उल्जन है उसके मन में अजीब सी बेचैनी है उसके बीदर और उसके पास कोई समाधान नहीं है उबार बार विणा को पत्र लिखता है या विणा से पत्र की प्राप्ति की आकांच्छा रखता है और इस प्रकार से उसकी जो व्याकुलता है और समपोर्टा से इन डायरी के पन्नों में अंकित हो जाती है और पाठक इसे पढ़कर उसी रूप में बहुव्यवल हो जाता है कहीं न कहीं वो उसी भावना में प्रवाहित हो जाता है उसका मन तो हम देखते हैं कि एक डायरी विधा के रूप में मोहन राकेश की रचना अतियन्तूत क्रिष्टा और सफल रचना है हम इसकी अगर भाषा सहली पर बात करें तो डायरी लेखन या डायरी लेखक कार कभी भी डायरी लिखते समय उसकी शहली पर ध्यान नहीं देता है वो जिस कोट का या जिस तरह का लेखक होता है जिस तरह की भावनाएं उसके भीतर होती है उसी तरह की रचनाएं या शहली की रूप में उसकी डायरी में वो बात दिश्टगत होती है वैसे तो डायरी कई देशयसों सो प्रेरित होकर लिखी जाती है उसमें रोज का हिसाब किताब दर्ज किया जाता है हर रोज डायरी लेखक जीवन की घटनाओं में घटने वाले घटिवी घटनाओं का विवरण उसमें प्रस्तुत करता है लेकिन ऐसी डायरी को साहितिक बिधा प्राया नहीं कहा जा सकता वही डायरी रचना का दर्जा प्राप्त करती है जिसमें डायरी लिखक की रचनातना कोर्जा की अव्यक्ति होती है वह गटनाओं और भाओं का वर्णन परियाप्त नहीं मान चकता इस तृष्ट से देखने पर हम पाते हैं कि मोहन राकेश की डायरी में गटनाओं और भाओ को जगजोर देता है मोहन राकेश दी लिखते हैं हवा में वासंती स्पर्ष है समय अच्छा अच्छा लगता है ऐसे बें अनायास मन होता है कि हलकेल के स्वर में किसी से बाते करें इन दो वाक्यों में लिखने डारी लिखने के चणों का वार्डन किया है लेकिन ये वार्डन इस तरह से भी हो सक्ता रहे था वसंत की हवा चल रही थी तो बहुत अच्छी लग रही थी किसी से बात करने का मन कर रहा था बात कहने के इस ढनकी तुलना यद मोहन राकेश के कथन से करें तो हमें उनके कथन की उतकरशता का एहसास आसानी से हो सकता है तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि मोहन राकेश की जो रचना धर्मिता है बड़ी उतकोट की है तो प्रिय विद्यार्थियों हिंदी साहित विविद विधाओं में हम देखते हैं कि साहित की विवित विधाओं के अंतरगर डारी एक सशक्त और मजबूत विधा है साहित की और इस विधा के रुप में मोहराकेश की डारी बहुत ही सफल और मन को छू लेने वाली भावों से भरी हुई डारी है तो हमें विश्वा से हमारी विद्यार्थियों को डायरी विधा और अगद्द की अन्य विधाओं के साथ किस तरह डायरी विधा को जुड़ाओ है यह उधारना स्पष्ट हुई होगी इसी के साथ मैं अपनी बाणी को विराम देता हूँ और आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आभार नमस्कार